नमस्कार दोस्तों, मैं Ramesh Kumar Jha आज आप लोग के सामने सचित्र क्रिया विशेषण पढ़ाने के लिए आया हूँ। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आप लोग को विशेषण के बारे में जानकारी दी थी, विशेषण को पहचानने के तरीकों को बताया था। आज मैं आप लोग को ट्रिक के माध्यम से सचित्र क्रिया विशेषण पढ़ाने के लिए जा रहा हूँ। इस वीडियो में आप जानेंगे कि क्रिया विशेषण है क्या, क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, क्रिया विशेषण की परिभाषा जानेंगे, उसे कैसे पहचानते हैं, इस ट्रिक को भी आप जानेंगे। आपको मैं बता दूँ, यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर करें। आपका समय बिना गंवाए हुए आगे की ओर चलते हैं, देखते हैं क्रिया विशेषण किसे कहते हैं। इसकी परिभाषा है, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को, सिर्फ क्रिया। विशेषण की जो परिभाषा मैंने आप लोग को बताई थी, तो विशेषण की परिभाषा होती है कि संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। संज्ञा अथवा सर्वनाम, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे संज्ञा अथवा सर्वनाम नहीं है, यहाँ पर सिर्फ क्रिया है। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, जैसे कि विशेषण के भी चार भेद होते हैं, उसी प्रकार से क्रिया विशेषण के भी चार भेद होते हैं, अर्थात क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि विशेषण और क्रिया विशेषण को समझने में अक्सर लोग भूल कर बैठ भूल कर बैठते हैं, वो नहीं जान पाते हैं कि क्रिया विशेषण और विशेषण में क्या अंतर है, क्योंकि चार भेद विशेषण के भी होते हैं और चार भेद जो होते हैं वह क्रिया विशेषण के भी होते हैं। लेकिन ट्रिक एक ऐसा साधन है जिसके माध्यम से आप जानेंगे कि क्रिया विशेषण को कैसे पहचानेंगे और विशेषण को कैसे पहचानेंगे। चलते हैं क्रिया विशेषण के जो चार भेद होते हैं, उसमें पहला है कालवाचक विशे कालवाचक क्रिया विशेषण, दूसरा है स्थानवाचक क्रिया विशेषण, तीसरा है रीतिवाचक क्रिया विशेषण और चौथा परिमाणवाचक विशेषण। कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। मैंने इसके ऊपर में दो पंक्ति लिखी है। क्रिया विशेषण चार हैं, काल, स्थान, रीति, परिमाण, कब, कहाँ, कैसे, कितने हैं, झासर से यह ले लो ज्ञान। आगे की ओर चलते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि आखिर कालवाचक क्रिया विशेषण को पहचानेंगे कैसे। परिभाषा है, जिन शब्दों के द्वारा क्रिया के होने के समय का पता चले उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, जिन शब्दों के द्वारा क्रिया के होने का समय का पता चले, यानी क्रिया कब की जा रही है इसके बारे में जब पता चले तो उसे, उस शब्द को कालवाचक क्रिया विशेषण कहेंगे। उदाहरण के तौर पर आप देख रहे हैं चित्र में, इसमें बताया गया है कि सूरज सवेरे उगता है, यहाँ पे उगना क्रिया है। आपको ट्रिक बता दूं कि जब भी जो क्रिया होती है, क्रिया से पहले यदि आप कब लगा के प्रश्न करते हैं कि कब उगता है, तो इसका जो उत्तर प्राप्त होता है वह कालवाचक Kriya Visheshan कहाएगा। यानी कब उगता है, तो इसका उत्तर है सवेरे उगता है। तो सवेरे शब्द जो है वह हो जाएगा कालवाचक Kriya Visheshan. दूसरा उदाहरण यहाँ पर है, बताया गया है कि अभी बारिश हो रही है, अभी बारिश हो रही है। यहाँ पे बारिश हो, होना शब्द क्रिया है, बारिश होना, तो होना यहाँ पे आप प्रश्न करेंगे कब बारिश हो रही है, कब, तो आपको उत्तर मिलेगा अभी, और अभी शब्द जो है वो कालवाचक Kriya Visheshan है। तीसरे उदा-, तीसरा उदाहरण नहीं, आप यहाँ पे दूसरे स्थानवाचक Kriya Visheshan की तरफ चलेंगे। स्थानवाचक Kriya Visheshan किसे कहते हैं? इसमें लिखा हुआ है कि जिन शब्दों के द्वारा क्रिया के होने का, क्रिया के होने के स्थान का पता चले उन्हें स्थानवाचक Kriya Visheshan कहते हैं। ध्यान से इसे पढ़िएगा, शब्द आगे पीछे हो गया है। स्थानवाचक Kriya Visheshan जिन शब्दों के द्वारा क्रिया के होने के स्थान का पता चले, यानी क्रिया कहाँ पे की जा रही है, जो भी क्रिया हो रही है उसके होने के स्थान का पता चले, किस स्थान पर की जा रही है क्रिया, इसके बारे में जो शब्द बताए उस शब्द को स्थानवाचक Kriya Visheshan कहते हैं। उदाहरण के तौर पर आप देख रहे हैं चित्र में, इसमें लिखा हुआ है कि लोग नीचे और ऊपर बैठे हैं, लोग नीचे और ऊपर बैठे हैं, यानी ट्रेन के भीतर में भी बैठे हुए हैं और ट्रेन के ऊपर भी बैठे हैं। लेकिन मैंने के का प्रयोग इसीलिए नहीं किया है क्योंकि के का यदि मैं प्रयोग कर दूँगा तो वह संबंध बोधक अव्यय कहलाएगा, संबंध बोधक अव्यय हो जाएगा। यदि मैं लिख देता लोग ट्रेन के नीचे और ट्रेन के ऊपर, मान लीजिए ऐसा लिख दिया जाता तो के नीचे जब भी कोई अव्यय हो यानी Kriya Visheshan शब्द हो, उससे पहले अगर के लग जाता है तो वह संबंध बोधक अव्यय कहलाने लग जाता है। तो इसीलिए आप ध्यान दीजिएगा, लोग नीचे और ऊपर बैठे हैं, इसमें मैं यदि प्रश्न पूछता हूँ, बैठना यहाँ पे क्रिया है और यहाँ पे पूछा गया कहाँ बैठे हैं, तो उत्तर प्राप्त हो रहा है नीचे और ऊपर। तो ये जो शब्द है नीचे शब्द जो है वह स्थानवाचक Kriya Visheshan है और ऊपर शब्द जो है यह भी स्थानवाचक Kriya Visheshan है। इस चित्र में देखिए, इसमें बताया गया है कि सचिन ऊपर देख रहा है, सचिन जो है वह ऊपर देख रहा है, तो यहाँ पर देखना क्रिया है, देखना क्रिया है, तो इससे पहले हम प्रश्न करेंगे कहाँ देख रहा है, देखना क्रिया है, और क्रिया से के तुरंत पहले हम प्रश्न लगा के पूछते हैं कहाँ देख रहा है, कहाँ का उत्तर जो प्राप्त हो रहा है वह मिल रहा है ऊपर, और ऊपर जो हो जाएगा वह स्थानवाचक Kriya Visheshan कहलाएगा। इसमें लिखा हुआ है आम नीचे लटक रहा है, लटकना यहाँ पे क्रिया है, आप ध्यान देंगे, कभी भी क्रिया की विशेषता ही क्रिया विशेषण बताएँगे। क्रिया विशेषण शब्द जो रहेंगे वो क्रिया की ही विशेषता बताएँगे, किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बिल्कुल नहीं बताएँगे। यहाँ पे आम है, लेकिन आम की यहाँ पे विशेषता नहीं बताई जा रही है। आम संज्ञा शब्द है, लेकिन उसकी विशेषता यहाँ पर नहीं बताई जा रही है, बल्कि लटकना जो क्रिया है उसकी विशेषता बताई जा रही है कि वह क्रिया कहाँ पे हो रही है, तो नीचे, लटकने की क्रिया नीचे हो रही है। तो लटकना क्रिया है यहाँ पर। इससे पहले हम प्रश्न करेंगे कहाँ लटक रहा है, तो इसका उत्तर प्राप्त हो रहा है नीचे, और नीचे शब्द जो है यह हो जाएगा स्थानवाचक क्रिया विशेषण। इसमें लिखा हुआ है कि रेलगाड़ी सामने खड़ी है, रेलगाड़ी सामने खड़ी है। यहाँ पर खड़ी है, खड़ा रहना जो है वह क्रिया है, खड़ा शब्द। तो यहाँ पर खड़ी है स्त्रीलिंग शब्द का प्रयोग किया गया क्योंकि रेलगाड़ी जो है स्त्रीलिंग है। रेलगाड़ी सामने खड़ी है, यहाँ पर खड़ी है से पहले हम प्रश्न करेंगे कहाँ खड़ी है, कहाँ खड़ी है, इसका उत्तर मुझे प्राप्त होगा सामने। कहाँ खड़ी है तो सामने, तो सामने शब्द जो है वह हो जाएगा स्थानवाचक क्रिया विशेषण। दूसरे उदाहरण में देखते हैं, यहाँ लिखा हुआ यहाँ बारिश हो रही है, बारिश हो रही है यानी क्रिया कहाँ पे हो रही है, क्रिया जो हो रही है बारिश होना, वह कहाँ पे हो रही है, तो यहाँ पर प्रश्न करेंगे कहाँ बारिश हो रही है, इसका उत्तर प्राप्त होगा यहाँ, और यहाँ जो शब्द होगा वह कहलाएगा स्थानवाचक क्रिया विशेषण। बिल्कुल कंफ्यूजन ना हो, हर एक शब्द को अच्छी तरह अच्छी तरह से बताते हुए चल रहे हैं, बहुत अच्छी प्रकार से बताया जा रहा है आप लोग को, और चित्र के माध्यम से बताया जा रहा है ताकि किसी प्रकार का कंफ्यूजन भी ना हो। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है रीतिवाचक, रीतिवाचक क्रिया विशेषण जो है इसके बारे में आप जानकारी प्राप्त करेंगे। रीतिवाचक, रीति मतलब नियम, किस प्रकार से किया जा रहा है, जिन शब्दों के द्वारा क्रिया के करने की विधि का पता चले, यानी क्रिया को किस प्रकार से अंजाम दिया गया है, क्रिया को किस प्रकार से किया गया है, तो इस बारे में जब पता चलता है, जिस शब्द के द्वारा पता चलता है उसे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जिन शब्दों के द्वारा क्रिया के करने की विधि का पता चले उन्हें क्रिया विशेष, रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। चित्र में आप देख रहे हैं कि घोड़ा तेज दौड़ रहा है, तो यहाँ पे दौड़ना क्रिया है। दौड़ने क्रिया से पहले हम पूछेंगे कैसे दौड़ रहा है, कैसे। रीतिवाचक क्रिया विशेषण को पता करने के लिए अक्सर क्रिया से पहले कैसे प्रश्न पूछा जाता है और उसका जो उत्तर प्राप्त होता है वह रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाता है। यहाँ पर मैंने प्रश्न पूछा कैसे दौड़ रहा है, तो इसका उत्तर हुआ तेज दौड़ रहा है। तो तेज शब्द जो है वह रीतिवाचक क्रिया विशेषण हो गया, घोड़ा तेज दौड़ रहा है। आगे देखेंगे, इसमें लिखा हुआ है चाँद धीरे चाँद धीरे धीरे बड़ा होता है, चाँद धीरे धीरे बड़ा होता है। अब यहाँ पे बड़ा होना जो है क्रिया है, होना धीरे धीरे बड़ा होता है। तो इसका प्रश्न पूछा गया कैसे बड़ा होता है, तो इसका उत्तर प्राप्त हुआ धीरे धीरे, और जो धीरे धीरे शब्द है वह रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाएगा।
इस चित्र में आप देख रहे हैं कि घोड़े रथ को ज़ोर से खींच रहे हैं। घोड़े जो हैं, चार घोड़े जुते हुए हैं इसमें, और ये घोड़े जो हैं रथ को ज़ोर से खींच रहे हैं। यहाँ पर क्रिया है खींचना, खींचना क्रिया है, और खींचने से तुरंत पहले हम प्रश्न करते हैं कैसे खींच रहे हैं, घोड़े रथ को कैसे खींच रहे हैं, इसका उत्तर प्राप्त हो रहा है जोर से। तो यह जोर से जो शब्द है वह रीतिवाचक Kriya Visheshan कहलाएगा। अब चित्र में देख रहे हैं कि पेड़ की डाल अचानक टूट गई, पेड़ की डाल अचानक टूट गई। यहाँ टूटना क्रिया है, टूटना क्रिया है तो टूटना क्रिया के पहले हम प्रश्न पूछते हैं कैसे टूट गई, तो इसका उत्तर प्राप्त हो रहा है अचानक टूट गई। तो अचानक शब्द जो हमें प्राप्त हुआ है उत्तर में, इसे हम कहेंगे रीतिवाचक Kriya Visheshan. यह रीतिवाचक Kriya Visheshan कहलाएगा। चित्र में देख रहे हैं गाड़ी स्टेशन पर खड़ी नहीं है। इस वाक्य को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि अक्सर पिछले वाले बोर्ड परीक्षा में भी इससे संबंधित प्रश्न पूछा गया था। नहीं शब्द जो है वह कौन सा अव्यय है, नहीं शब्द कौन सा अव्यय है। अव्यय के तो वैसे पांच भेद होते हैं, लेकिन Kriya Visheshan के किस भेद के अंतर्गत आता है नहीं शब्द, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए मैंने इसको इस वीडियो में डाला है, इसको ध्यान दीजिएगा। गाड़ी स्टेशन पर खड़ी नहीं है, तो यहाँ है सहायक क्रिया, सहायक क्रिया है, लेकिन है तो क्रिया ही, हेल्पिंग वर्ब जिसे इंग्लिश में कहते हैं, तो सहायक क्रिया है। और है से पहले यहाँ पे लिखा हुआ है, हमने प्रश्न किया यहाँ पर कैसे, कैसे है यानी किस प्रकार से है, तो गाड़ी स्टेशन पर खड़ी नहीं है, कैसे है, तो इसका उत्तर जो प्राप्त हो रहा है वह नहीं के रूप में हो रहा है, और नहीं शब्द जो है वह रीतिवाचक Kriya Visheshan अव्यय ही कहलाएगा। हमेशा नहीं शब्द जो है रीतिवाचक Kriya Visheshan अव्यय कहलाता है। इसे आप बहुत अच्छी तरह से समझ लीजिए, कभी भी परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जा सकता है, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं, इसीलिए आपको, आप कहीं भ्रमित न हो जाएं, आप कहीं उलझन में न पड़ जाएं, इसीलिए इस सेंटेंस को इस वीडियो में आपको दिया गया है। आप बहुत अच्छी तरह से समझ लें कि नहीं शब्द जो है रीतिवाचक Kriya Visheshan अव्यय है। तो आप देखते हैं आगा, आगे वाला जो है वह है परिमाणवाचक Kriya Visheshan। सबसे लास्ट जो है वह परिमाणवाचक Kriya Visheshan। परिमाण मतलब होता है मात्रा, तो जिस शब्द के द्वारा क्रिया की मात्रा का पता चले कि क्रिया कितनी मात्रा में की गई है, उसे परिमाणवाचक Kriya Visheshan कहेंगे। यहाँ पर परिभाषा में लिखा हुआ है कि जिन अविकारी शब्दों के द्वारा, अविकारी मतलब अव्यय, जिसमें कभी विकार न हो उसे अविकारी कहते हैं, अव्यय को अविकारी भी कहा जाता है। तो जिन अविकारी शब्दों के द्वारा क्रिया की मात्रा या दूरी का पता चले उन्हें परिमाणवाचक Kriya Visheshan कहते हैं। शब्दों को ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि कुछ शब्द इधर उधर बिखर गए हैं पीपीटी में, तो लेकिन आप बुद्धिमान हैं, आप इसे बहुत अच्छी तरह से ध्यान दे के पढ़ेंगे। जिन अविकारी शब्दों के द्वारा क्रिया की मात्रा या दूरी का पता चले उन्हें परिमाणवाचक विशेष Kriya Visheshan कहते हैं। इसमें चित्र में आप देख रहे हैं कि बच्चा बहुत रो रहा है। यहाँ पर रोना क्रिया है, रोना क्रिया है और क्रिया से तुरंत पहले मैंने प्रश्न पूछा कितना रो रहा है, तो इसका उत्तर जो प्राप्त हो रहा है वह हो रहा है बहुत, और बहुत शब्द जो हो जाएगा वह परिमाणवाचक Kriya Visheshan कहलाएगा। दूसरे उदाहरण में आप देख रहे हैं लिखा हुआ है कि हाथी बहुत खाता है, हाथी बहुत खाता है। यहाँ खाना क्रिया है और खाने क्रिया से पहले मैंने पूछा कितना खाता है, खा, खाना क्रिया से मैंने पूछा कि कितना खाता है, तो इसका उत्तर प्राप्त हुआ है कि बहुत खाता है। हाथी कितना खाता है, तो इसका उत्तर प्राप्त हो रहा है कि बहुत खाता है, और बहुत शब्द जो हो जाएगा वह परिमाणवाचक Kriya Visheshan कहलाएगा। और भी उदाहरण है, इसमें आप देखेंगे लिखा हुआ है इतना क्यों घबराते हो, इतना क्यों घबराते हो, घबराना यहाँ पे क्रिया है, कितना घबराते हो, तो इसका उत्तर प्राप्त हो रहा है। यहाँ मैंने प्रश्न पूछा कितना क्यों घबराते हो, कितना घबराते हो, तो इसका उत्तर प्राप्त हो रहा है इतना। तो इतना शब्द जो है वह परिमाणवाचक अव्यय यानी परिमाणवाचक Kriya Visheshan कहलाएगा। दूसरे उदाहरण में देखिए, कम बोलना सुखी रहना, यहाँ बोलना क्रिया है, बोलना क्रिया है और क्रिया से पहले मैंने प्रश्न पूछा कि कितना बोलना, तो इसका उत्तर प्राप्त हुआ कम बोलना, और कम बोलना जो है, कम शब्द जो है वह परिमाणवाचक अव्यय है, परिमाणवाचक Kriya Visheshan है। तीसरा इसी में लिखा हुआ है वह उतना ही खाएगा, यहाँ खाना क्रिया है और खाना क्रिया से पहले मैंने प्रश्न पूछा कि कितना खाएगा, तो उत्तर प्राप्त हुआ उतना ही खाएगा, वह उतना ही खाएगा। मैंने पूछा वह कितना खाएगा, तो उत्तर प्राप्त हुआ उतना, और उतना शब्द जो है वह परिमाणवाचक Kriya Visheshan अव्यय कहलाएगा। मुझे आशा है आप लोग बहुत अच्छी तरह से समझ गए होंगे। आपको बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। हमारे साथ जुड़े रहिए और नए नए वीडियो को देखने के लिए नई नई जो जानकारी प्राप्त होती है आपको ग्रामर से संबंधित जानकारी, आपको चैप्टर से संबंधित जो भी जानकारी होगी हम समय समय पर आपको देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।